रक्षा मंत्रालय या बोल सकते हैं Ministry of Defence की तरफ से तीन अलग अलग जगह से छोटे छोटे teachers की recruitment आई हुई है। तो इन तीनों recruitment के बारे में बिल्कुल विस्तार से एक सिंगल वीडियो में ही आपको सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएंगी। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और teachers की recruitment से जुड़ी हुई सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ pgt, TGT, guest और रेगुलर बेसिस दोनों तरह की recruitment है, काउंसलर की वैकेंसियां हैं, इसके अलावा अन्य पद भी हैं। तो ठीक है, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो और एक एक करके तीनों नोटिफिकेशन देख लेते हैं बिल्कुल विस्तार से। ये है पहला नोटिफिकेशन, ये दूसरा नोटिफिकेशन है और ये है तीसरा नोटिफिकेशन। शुरुआत करते हैं यहाँ से। एक कोरिजेंडम जारी किया गया है 18-19 सितंबर 2020 को, जो न्यूज़पेपर में वैकेंसियां निकाली गई थी उससे जुड़ी हुई। तो उसमें सैलरी नहीं बताई गई थी, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की जो recruitment निकाली थी। तो काउंसलर की सैलरी है छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ, pgt इंग्लिश की सत्ताईस हज़ार पाँच सौ, tgt आर्ट्स की इक्कीस हज़ार दो सौ पचास और म्यूजिक टीचर की है इक्कीस हज़ार दो सौ पचास। यहाँ इस एडवर्टाइजमेंट में वैकेंसियाँ इन्हीं पदों के लिए हैं जो कि जारी किया गया है सैनिक स्कूल रीवा एमपी की तरफ से। तो ये मध्य प्रदेश की तरफ से recruitment आई है। 28 सितंबर 2020 को अमेंडमेंट किया गया है इस नोटिफिकेशन में। Recruitment of employees on contractual basis, purely contractual basis की recruitment है। This is not a state और सेंट्रल गवर्नमेंट, जो बिल्कुल साफ साफ ऊपर लिख दिया गया है। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की recruitment है। सबसे पहले वैकेंसी है एक पोस्ट है काउंसलर की, 21 से 40 साल आयु सीमा, छब्बीस हजार दो सौ पचास सैलरी। pgt इंग्लिश एक पद, एमए इंग्लिश प्लस B.Ed, 21 से 40 साल आयु, सत्ताईस हजार पाँच सौ सैलरी। आर्ट टीचर एक वैकेंसी, 5 साल का recognised diploma drawing, painting, sculpture या ग्राफिक आर्ट में या उसके समकक्ष डिग्री। 21 से 35 आयु, इक्कीस हजार दो सौ पचास सैलरी। म्यूजिक टीचर एक वैकेंसी, ग्रेजुएशन या डिप्लोमा म्यूजिक में, 21 से 35 साल आयु, इक्कीस हजार दो सौ पचास रुपये सैलरी। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है? फर्स्ट फेज में रिटन और प्रैक्टिकल टेस्ट है, सेकंड फेज में आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। अप्लाई कैसे करना है? आपको ऑफलाइन मोड में अपनी application principal Sainik school Rewa MP, ये पिन कोड दिया गया है, यहाँ पे भेज देनी है और एप्लीकेशन फॉर्म अवेलेबल है। ये देखें नोटिफिकेशन में बिल्कुल नीचे। जहां तक ऑफिशियल वेबसाइट की बात है, ये है ऑफिशियल वेबसाइट सैनिक स्कूल रीवा डॉट ए सी डॉट इन, यहीं पे ये नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म दोनों अवेलेबल हैं। यहाँ से आप इसे डाउनलोड कीजिए, प्रिंट आउट निकालिए। पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस भी आपको इसके लिए जमा करानी होगी। Application fees of rupees five hundred to be deposited in the school's bank account. Bank account number दिया गया है, ब्रांच का नाम दे दिया गया है, आईएफएससी कोड दे दिया गया है। Proof of deposition of application fee required to be attached with application, और फीस भरने का प्रूफ भी आपको अपनी एप्लीकेशन के साथ में लगाना होगा। अप्लाई करने की अंतिम तिथि है 15 अक्टूबर 2020।
इसके बाद चलते हैं दूसरे नोटिफिकेशन की तरफ। यहाँ एक tgt हिंदी की वैकेंसी आई हुई है सैनिक स्कूल पुरुलिया में। तो ये कहाँ है? ये है वेस्ट बंगाल में। तो यहाँ के लिए भी एक recruitment है। नोटिफिकेशन में सबसे ऊपर एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है और नीचे इसकी डिटेल्स दी गई हैं वैकेंसी की। tgt हिंदी रेगुलर बेसिस की एक वैकेंसी है अनरिजर्व के लिए। पे स्केल है चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ। एज लिमिट है इक्कीस से पैंतीस साल, एक नौ दो हज़ार बीस को। असेंशियल क्वालिफिकेशन है graduate in Hindi with at least fifty percent marks in all three years during graduation and 50% marks in aggregate. B.Ed from a recognized university, CTET या एसटेट क्लियर होना आवश्यक है। तो कंसर्न सब्जेक्ट मतलब हिंदी में ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए कम से कम 50% अंकों के साथ। ग्रेजुएशन के जो तीन साल है तीनों में अलग अलग भी 50% आपके मार्क्स होने चाहिए एवरी ईयर। B.Ed की डिग्री होनी चाहिए और सीटेट या एसटेट भी आपका क्लियर होना आवश्यक है। सैलरी मैं आपको बता ही चुका हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट है सैनिक स्कूल पुरुलिया डॉट कॉम। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म दोनों मिल जाएंगे। आपको एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट निकालना है, भरना है स्कैन करके और यहाँ मेल कर देना है। ये ईमेल आईडी दी गई है और उसकी हार्ड कॉपी भी आपको सेंड करनी है। और चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस जनरल और ओबीसी के लिए, और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस भी आपको जमा करानी होगी डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से। और डिमांड ड्राफ्ट होना चाहिए in favour of principal Sainik school Purulia. इसके बाद जो तीसरी recruitment है वो आ रही है सैनिक स्कूल गोपालपाड़ा आसाम की तरफ से। यहाँ वैकेंसी है tgt आसामी की, एक पोस्ट है, इक्कीस से पैंतीस साल आयु, तेईस हजार सैलरी। स्कूल काउंसलर एक वैकेंसी है, सेम सैलरी है और यही आयु सीमा है। क्वालिफिकेशन की जहां तक बात है tgt आसामी के लिए कंसर्न सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन मतलब आसामी में ग्रेजुएशन पचास प्रतिशत अंकों के साथ, B.Ed की डिग्री और सीटेट या एसटेट आपका क्लियर होना आवश्यक है। आर्ट क्राफ्ट टीचर की एक वैकेंसी, इक्कीस से पैंतीस आयु, इक्कीस हजार सैलरी, पाँच साल का डिप्लोमा पेंटिंग, ड्राइंग या स्कल्पचर या ग्राफिक आर्ट में तो आप आवेदन कर सकते हैं, या फिर आर्ट एंड क्राफ्ट में ग्रेजुएशन की डिग्री है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। बैंड मास्टर की भी एक वैकेंसी है, potential band master, band major, drum major course at the AEC training college and centre Pachmarhi या फिर इसके समकक्ष equivalent naval air force course. इक्कीस से पचास साल आयु, इक्कीस हजार रुपये सैलरी। मेट्रोन दो वैकेंसियां, टेन प्लस टू आपने कर रखी हो, ability to speak and understand Asami, Hindi and English, चौदह हजार रुपये सैलरी, इक्कीस से पचास साल आयु। वार्ड बॉय तीन वैकेंसियां, दो अनरिजर्व, एक ओबीसी, टेन प्लस टू, आसामी, हिंदी और इंग्लिश आप बोल और समझ पाए।
इक्कीस से पचास साल आयु, चौदह हजार सैलरी। लैब असिस्टेंट तीन वैकेंसियां, एक अनरिजर्व, एक ओबीसी और एक SC, ten plus two science stream में, ability to communicate in Hindi and English. इक्कीस से पचास साल आयु, चौदह हजार सैलरी। जनरल एम्प्लॉय छह वैकेंसियां, पांच अनरिजर्व, एक ओबीसी, टेंथ क्लास अगर आपने कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा इक्कीस से पचास साल, एक अक्टूबर दो हज़ार बीस को तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये आपको इसमें सैलरी मिल जाएगी और एकोमोडेशन भी आपको स्कूल में ही मिल जाएगी। तो ये है दोस्तों recruitment, written test, interview and skill test के बेसिस पे यहाँ सिलेक्शन किया जाए। और जहां तक इनके लिए अप्लाई करने की अंतिम तिथि की बात है, एडवर्टाइजमेंट की पब्लिकेशन डेट से चौदह दिन के अंदर अंदर आपको इनके लिए आवेदन करना है। और जो पब्लिकेशन डेट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, छब्बीस सितंबर के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में ये recruitment आई थी और इनके लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस भी निर्धारित की गई है, जो कि डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से ही आपको जमा करानी होगी, जो कि होनी चाहिए in favour of principal Sainik school Gopalpara, payable at State Bank of India. तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी इन तीनों recruitment से जुड़ी हुई आपको बिल्कुल विस्तार से एक सिंगल वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा दी गई है। अब देख लेते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट। ये देखिए, ये है सैनिक स्कूल पुरुलिया की ऑफिशियल वेबसाइट, Sainik school Purulia dot com. यहाँ आपको देखिए लेटेस्ट न्यूज के सेक्शन पे ही यहाँ अपडेट आपको मिल जाएगी सबसे ऊपर, और recruitment देखिए latest news vacancy for TGT Hindi. इसके बाद अगली जो वैकेंसी है वो सैनिक स्कूल रीवा की तरफ से है। ये सैनिक स्कूल रीवा की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ देखिए recruitment for counsellor, PGT English, TGT art, music teacher on contractual basis और संविदा आधार पर सामान्य कर्मचारियों की भी यहाँ recruitment आई हुई है। और जो तीसरी है ये है वेबसाइट सैनिक स्कूल गोपालपाड़ा की। यहाँ पे भी आपको वैकेंसीज के सेक्शन पे आना होगा। वैकेंसीज के सेक्शन पे आपको ये नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएंगे। ये देखिए, यहाँ क्लिक करके आप नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, तीनों की ऑफिशियल वेबसाइट भी आपके साथ शेयर कर दी गई है वीडियो के माध्यम से। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।